दोस्तों, वो सारे लोग जो credit card या फिर personal loan को डिफॉल्ट कर चुके हैं फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से, वो चाहते हैं कि हमारा अकाउंट किसी न किसी तरह से सेटल हो जाए, यानी कि सेटलमेंट हो जाए। और कई बार सेटलमेंट करवाने के चक्कर में उनके साथ fraud हो जाता है और हजारों हजारों का चूना लग जाता है, लेकिन सेटलमेंट नहीं होता। और ऐसा ही केस हमारे सामने एक आया है जो हमारे व्यूअर्स ने हमें बताया। अब वो पहले हम केस जानेंगे, उसके बाद हम जानेंगे कि सेटलमेंट का सही तरीका क्या होता है, और उसके बाद हम लास्ट में बात करेंगे कि सेटलमेंट जो होता है वो रियल सेटलमेंट क्या होता है। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको बताते हैं वो केस जो हमारे एक व्यूअर्स के साथ हुआ। हमारे एक व्यूअर्स ने credit card का इस्तेमाल किया था। credit card के इस्तेमाल करने के बाद लॉकडाउन की वजह से जॉब चली गई, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो गया, मनी का कोई रिसोर्स नहीं रहा, तो इसी वजह से उनका कार्ड डिफॉल्ट हो गया। टोटल ड्यू उनके ऊपर 1,20,000 रुपए का था। लंबे समय की बातचीत के बाद जो है फाइनली बात सेटलमेंट पर पहुंचती है और सेटलमेंट का ऑफर किया जाता है 50,000 रुपए में। ध्यान से सुनिएगा, 1,20,000 का अमाउंट 50,000 रुपए में सेटलमेंट की बात होती है, जो कि अमूमन इतना होता ही होता है। अब यहां पर रिकवरी एजेंट ये कहता है कि आप मुझे अभी कम से कम 24,000 रुपए का पेमेंट हमारे गूगल पे, फोन पे या फिर पेटीएम पर कर दीजिए, then हम आपको सेटलमेंट लेटर भेज देंगे और बाकी बचे अमाउंट को आप पेमेंट कर देंगे तो आपका सेटलमेंट फाइनल हो जाएगा। वो जो मैडम थी जिन्होंने सेटलमेंट करवाया था, उन्होंने पहला अमाउंट बातचीत करने के बाद भेज दिया बिना सेटलमेंट लेटर लिए हुए ही। फिर वो पूछती है कि सेटलमेंट लेटर हमें कब मिलेगा, तो उन्होंने कहा कि हाँ रुक जाइए, थोड़ा पैसा अमाउंट आप 12,000 रुपए और भेजिएगा, तो टोटल 24,000 रुपए आप जमा करेंगे तो हम आपको सेटलमेंट लेटर बना के भेज देंगे। टोटल 24,000 रुपए का अमाउंट पेमेंट हो जाता है। 24,000 रुपए का पेमेंट होने के बाद पूछती हैं कि सेटलमेंट लेटर हमें कब मिलेगा, तो बोलता है कि 1 घंटा इंतजार कीजिए। अब 1 घंटे बाद जब फिर से मैडम बात करती हैं तो पता चलता है कि जो बंदे के साथ सेटलमेंट की बात हुई थी वो बंदा वहां है ही नहीं, बल्कि अब जिससे बात हो रही है वो कहता है कि भाई अब ये डिपार्टमेंट चेंज हो चुका है, रिकवरी की टीम चेंज हो चुकी है, अब ये केस हमारे पास आ गया है, तो अब आप हमसे बात कीजिए और आप पेमेंट कीजिए। यानी कि सेटलमेंट हुआ नहीं, और सेटलमेंट नहीं हुआ लेकिन 24,000 रुपये पैसे मैडम से ले लिए गए। अब वो 24,000 रुपये सेटलमेंट में तो नहीं गया, लेकिन वो जो टोटल का टोटल 24,000 रुपये अमाउंट पेमेंट हुआ, वो अमाउंट इनका जो टोटल अमाउंट ड्यू था उसके इंटरेस्ट में माइनस कर दिया गया। मतलब यह हुआ कि अगर 80,000 रुपए का मैडम ने खर्च किया था बेस अमाउंट और उसमें इंटरेस्ट लग लग के, चार्जेस लग लग के 1,20,000 रुपए हुए, तो ये जो सेटलमेंट के नाम पर धोखे से 24,000 रुपए लिया गया, वो जो इंटरेस्ट था, एक्स्ट्रा चार्जेस थे, पेनल्टी थे, उन सारे चार्जेस इंटरेस्ट में 24,000 रुपए को एडजस्ट कर दिया गया। इसके बाद जो मैडम का जो बेस अमाउंट ड्यू था वो एज it is due है और सेटलमेंट नहीं हुआ। अब दूसरी टीम से बात होती है, वो फिर से शुरुआत करता है कि आप पेमेंट कीजिए, पेमेंट कीजिए, आपके ऊपर इतने पैसे बाकी हैं। तो ये तो आपने देखा केस कि इस तरह से भी सेटलमेंट के नाम पर fraud होता है, पैसे लोगों से ले लिए जाते हैं लेकिन सेटलमेंट के नाम पर पैसे लेने के बाद सेटलमेंट नहीं होता, बल्कि जो टोटल अमाउंट होता है उसके इंटरेस्ट या फिर अदर चार्जेस में उस अमाउंट को एडजस्ट कर दिया जाता है। ठीक है, तो यहां पर क्या गलतियां हुई? यहां पर गलतियां ये हुई कि सेटलमेंट करवाने के बाद पहले सेटलमेंट लेटर नहीं लिया। सेटलमेंट लेटर ले लेती तो यहां पे बात हो जाती कि भाई सेटलमेंट लेटर में क्या डिटेल्स है, उसी के हिसाब से हम पेमेंट करेंगे। तो अब देखिए, दरअसल जो सेटलमेंट होता है वो सेटलमेंट होता कैसे है? जो रियल सेटलमेंट का प्रोसेस है वो ये होता है कि सेटलमेंट के बारे में रिकवरी एजेंट से बातचीत हुई। मान लीजिए कि 50,000 रुपए का अमाउंट ड्यू है, उसको 20,000 रुपए में सेटलमेंट की बात हो गई। तो यहां पर तरीके से बात यह होती है कि आप हमारे रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे, यानी कस्टमर रिकवरी एजेंट से कहता है कि आप हमारे रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर आप अपने बैंक के ऑफिशियल ईमेल आईडी से सेटलमेंट लेटर मुझे पहले भेज दीजिए। जितने अमाउंट में फाइनल सेटलमेंट हुआ है उतने अमाउंट का सेटलमेंट लेटर भेज दीजिए। सेटलमेंट लेटर आप अपने रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर चेक करेंगे। अगर आपको लगेगा कि हाँ ये बैंक के ऑफिशियल ईमेल आईडी से लेटर आया है, then आप समझेंगे कि ये जेन्युइन लेटर है और इस जेन्युइन लेटर को आप सही मानते हुए आप पेमेंट करते हैं तो आपका पेमेंट सेटलमेंट में जाता है और आपका सही से सेटलमेंट होता है। ठीक है, अब इसमें कई सारे लोग ये मिस्टेक करते हैं कि भाई आप मुझे व्हाट्सएप पे सेटलमेंट लेटर भेज दो, आप मुझे Telegram पे सेटलमेंट लेटर भेज दो। तो इस तरह से सेटलमेंट लेटर नहीं मंगवाया जाता, क्योंकि इस तरह का जो लेटर होता है ना ये ऑथेंटिक नहीं माना जा सकता जब तक सेटलमेंट लेटर बैंक के ऑफिशियल ईमेल आईडी से ना आए। ऑफिशियल ईमेल आईडी का मतलब यह हो गया कि जैसे मैं अजहर हूं तो azhar@hdfc.com, azhar@axisbank.com, ठीक है। तो जो बैंक का वेबसाइट होगा उसी के डोमेन वाली ईमेल से अगर ईमेल आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आता है लेटर, तो समझिए कि वो जेन्युइन लेटर है, चूंकि बैंक के ऑफिशियल ईमेल आईडी से आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर आया है। ठीक है, तो ध्यान रहे कि किसी भी तरह का कोई सेटलमेंट लेटर ना व्हाट्सएप पे, ना Telegram पे, ना किसी अन्य प्लेटफॉर्म पे, सिर्फ और सिर्फ आपको मंगवाना है बैंक के ऑफिशियल ईमेल आईडी से आप अपने रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर। तो वो लेटर जेन्युइन होता है और उस लेटर पर पेमेंट करते हैं तो आपका पेमेंट सही जगह पे जाता है और सेटलमेंट के लिए पेमेंट करते हैं तो वो सीधे सीधे सेटलमेंट में एडजस्ट होता है। तो ये तो आपने देख लिया कि सेटलमेंट कराने का सही तरीका व सेटलमेंट जेन्युइन कैसे होता है इसका तरीका। तो बस यही कुछ था डिटेल। लेकिन जो हमारे एक व्यूअर्स ने मिस्टेक किया कि वो मिस्टेक ये था कि पेमेंट पहले कर दिया और सेटलमेंट लेटर के बारे में बाद में बात की, यानी कि सेटलमेंट लेटर लेने से पहले ही पेमेंट कर दिया और इसी वजह से इनके साथ सेटलमेंट के नाम पर fraud हो गया। एक तरह से कहिए तो धोखे से 24,000 रुपए पैसे ले लिए गए। पैसे गलत जगह पे तो नहीं गया, लेकिन गलत तरीके से ले लिया गया।
ठीक है, तो गलत तरीके से भी लेना एक तरह से कहिए तो धोखा है, fraud है। तो इस तरह के fraud से अगर आपको बचना है तो सेटलमेंट का जो सही तरीका है, सही प्रोसीजर है, उसे फॉलो करें और सही सेटलमेंट लेटर है या नहीं उसे पहचाने, then आप पेमेंट करें तो आपका सही सेटलमेंट होगा। ठीक है, तो बस यही कुछ था आज के इस वीडियो में। इससे रिलेटेड अगर कोई सवाल हो, क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।